Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आशा करता हूँ गाइज आप सभी ठीक होंगे। गाइज पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि HPE district portal पे आप कैसे रजिस्ट्रेशन करते हो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाके वो आप वीडियो देख लीजिए और HPE district portal पे रजिस्टर कर लीजिए। आफ्टर that आज की जो वीडियो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप हिमाचली bonafide घर बैठे कैसे बना सकते हो गाइज। तो आपको पहले मैं सुजेस्ट करूँगा ब्राउजर में जाके आपने HPE district की साइट खोल लेनी है। उसके बाद आपने जो डेस्कटॉप साइट में जाना है ताकि आपको पूरा पोर्टल विजिबल रहेगा इस। तो यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ। अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो आपको ये साइट यहाँ पे ऐसे शो हो रही होनी शो होएगी। अभी हम यहाँ इनके होम पे जाएंगे। अब देख लीजिए, आप जैसे होम पे जाओगे तो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी। तो आज हम आपको सिखाएंगे हिमाचली bonafide सर्टिफिकेट बनाना। तो आपने क्लिक करना है यहाँ पे bonafide हिमाचली सर्टिफिकेशन के ऊपर। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ आपको कुछ गाइडलाइंस दी गई होनी, जो आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपके लिए रेजिडेंस प्रूफ चाहिए, लेटर और सर्टिफिकेशन फ्रॉम प्रधान और एनी लोकल बॉडी हेड। ये आपको एक लेटर चाहिए होता है कि आप himachalpradesh से ही बिलोंग करते हैं। लेटर और सर्टिफिकेशन फ्रॉम प्रधान और एनी लोकल बॉडी से आपका होना चाहिए। और अगर आपके पास कोई ओल्ड सर्टिफिकेशन, ओल्ड सर्टिफिकेट है हिमाचल bonafide का, वो भी चलता है गाइस। How to fill, आपको यहाँ लिखा fill the application and click on the submit button पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पूरी इंस्ट्रक्शन दी गई है। लास्ट में आपने कहना है एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है और लास्ट में जाके आप अपना जो है कन्फर्मेशन फ़ी जो करते हैं, मतलब उसका एक आपको लेटर मिलता है कि आपकी फ़ीस इतनी पे हुई है। तो आपके पास ये प्रूफ होना चाहिए गाइस। इसके लिए आपके पास कोई भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हो जिसमें आप आपका ऐसा हो कि हिमाचल में आप विद इन ट्वेंटी ईयर से रह रहे हो या उससे पहले आप पुराना कोई bonafide सर्टिफिकेट है वो भी इसमें चल जाता है गाइस। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करेंगे लॉग इन टू अप्लाई। तो बताना चाहूँगा जो आपने आईडी बनाई थी अपनी, आपकी जो आईडी है जो आपने ई district पोर्टल पे क्रिएट की, वो आईडी जाके आपने यहाँ पे खोलनी है गाइस। तो मैं यहाँ पे अपनी आईडी डाल लेता हूँ। उसके लिए मैं यहाँ पे वीडियो को पॉज कर लेता हूँ। जैसे ही जैसे ही मैं ये आईडी डालूँगा उसका नेक्स्ट पेज जो ओपन होगा वहाँ से हमारी वीडियो अब स्टार्ट होगी गाइस। तो गाइस जैसे ही आप अपना आईडी और पासवर्ड लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखाई देते हैं स्क्रीन पे। तो आपने यहाँ पे क्लिक कर लेना न्यू एप्लीकेशन के ऊपर, क्योंकि आपने न्यू यहाँ पे अप्लाई करना है गाइस। तो जैसे आप यहाँ करोगे अप्लाई तो आपको यहाँ पे कुछ डिटेल पूछेगा, मतलब आपने किस पे सेलेक्ट किया, having his permanent home in himachalpradesh। अगर आपका परमानेंट होम है himachalpradesh पे आप ये सेलेक्ट करोगे। अगर ट्वेंटी ईयर्स himachalpradesh में रहे तो second option having a permanent home, Himachal में आपका परमानेंट होम है बट आउटसाइड एच पी रहते तो आपने थर्ड वाला ऑप्शन क्लिक करना है। इनमें से आप कोई भी एप्लीकेशन क्लिक कर सकते हो। और जो नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे आ रहा है relationship of applicant with land owner. Land owner के साथ आपकी क्या जो रिलेशनशिप है वो आप सेलेक्ट करते हो। अगर लैंड ओनर आप मतलब लैंड ओनर आप ही हो तो सेल्फ मतलब ज़मीन आप ही के नाम पे तो सेल्फ पे क्लिक कर देंगे। अगर आपकी माता के नाम पे पिता के नाम पे तो आप वहाँ पे वो क्लिक कर देंगे। जैसे मैं आपको दिखाने के लिए मदर पे क्लिक कर देता हूँ और आपने यहाँ क्या करना है, सेव सेव पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपकी डिटेल्स आपको यहाँ पे आ जाएगी। फिर सबसे पहले आपने सेलेक्ट कर लेना है अपने नाम मिस्टर, आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपकी मेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर और आपको सर्टिफिकेशन कैसे चाहिए, मोड ऑफ डिलीवरी आपका क्या रहेगा। तो यहाँ पे आप ऑनलाइन ऑफलाइन कुछ भी सर्टिफिकेट सेलेक्ट कर, अगर आपको ऑनलाइन चाहिए तो आपने ऑनलाइन पे क्लिक करना है। और उसके बाद आपका जो आधार कार्ड नंबर रहेगा, आधार कार्ड नंबर डालना है। और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट रहता है गाइस, सबसे इम्पॉर्टेंट टर्म जो इसमें रहती है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ वो क्या रहती है। जैसे कि यहाँ पे आपने जेंडर सेलेक्ट कर लिया, मेल फीमेल कुछ भी, आधार कार्ड डाल दिया। उसके बाद अटैच परिवार रजिस्टर्ड डाटा विद एप्लीकेशन, इसमें आपने क्या सर्च करना है, आपका जो परिवार के हेड होते हैं जैसे मम्मी या पापा, उनका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे आप जैसे ही डालोगे उसके बाद आपके पास इंफॉर्मेशन यहाँ पे खुलेगी पूरी, जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उनका डाटा आपको आ जाएगा। वहाँ पे इसी साइड में आपको एक ऑप्शन आएगा अटैच फाइल, तो अटैच फाइल पे आपने क्लिक कर देना है उसके बाद। और यहाँ पे मैं आपको करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे कोई बना नहीं रहा अभी, बट आपको जस्ट बता रहा हूँ कि कैसे कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे अप्लाई कर लोगे उसके बाद एप्लीकेंट इमेज डालनी है, आपने अपनी इमेज डालनी है। दूसरा ऑप्शन यहाँ है कि फैच फ्रॉम डिजी लॉकर, अगर डिजी लॉकर पे अकाउंट है तो वहाँ से भी डाल सकते हो आप, वहाँ से आप आधार कार्ड से एक्सेस कर सकते हो। जैसे आपका ये फर्स्ट कॉलम पूरा हो जाएगा तो सेव सेव पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है आपने गाइस। सेव नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो नेक्स्ट डिटेल्स आपको ओपन हो जाएगी। अब आएगा आपका relationship, son of, son of कौन है आप, मिस्टर, आपके फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालना है अपने पापा का। और फिर इसमें ग्रैंडफादर की डिटेल जानी, ग्रैंडफादर या मदर की, ग्रैंडफादर या मदर की, या ग्रैंडफादर की डाल रहे हो तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना आपने ये, यहाँ ग्रैंडफादर का नाम लिखना, मिडल नेम, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। सेव नेक्स्ट करना है। उसके बाद परमानेंट एड्रेस पे आपने himachalpradesh सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी तहसील है, मतलब पहले आपने यहाँ पे district सेलेक्ट करनी है, जो भी आपकी district रहेगी, जैसे मैं district बिलासपुर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे लैंड, लैंड मतलब जो लैंड रिकॉर्ड होता है उसको सर्च भी कर सकते हो। बाकी आप यहाँ से जाके जो भी आपकी तहसील है, मैं तहसील सदर डाल लेता हूँ, कोई भी तहसील डाल सकते हैं। जो भी आपका पटवारी सर्कल पड़ता है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, उपमहल जो भी आता है। यहाँ अपना हाउस नंबर डाल सकते हैं। हाउस नंबर नहीं है आपके पास तो विलेज और आपका जो पोस्ट ऑफिस होता है उसकी डिटेल यहाँ पे फिल कर सकते हो गाइस। इतना आपका प्रोसेस जब एक कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आप क्या कर सकते हो कि यहाँ सेव पे क्लिक करना है, उसका नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। परमानेंट एड्रेस आपका डल जाएगा, उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे आपने क्लिक करना है। जैसे मतलब अपलोड डॉक्यूमेंट जितने भी रहेंगे आपने वहाँ पे क्लिक कर देना है, मतलब सेव नेक्स्ट करके आपने सेव करते रहना है इन्फॉर्मेशन को, बट आप उस टाइम सर्टिफिकेट को अप्लाई कर रहे हैं। सबसे पहले आपका रेजिडेंस प्रूफ होना चाहिए। रेजिडेंस प्रूफ में आपका क्या आता है, आधार कार्ड। आधार कार्ड की जो बैक साइड होती है वहाँ पे आपका एड्रेस लिखा होता है, वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। और दूसरा लेटर और certificate from the pradhan of village और head of any local authority. इसमें से अगर आपके पास कोई भी लेटर है प्रधान से लिखा हुआ, या आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट है वो आपको बताता है कि आप himachalpradesh में रह रहे हो, तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। बट मोस्टली आपके पास प्रधान का लिखा होना चाहिए गाइस। या आपके पास कोई ओल्ड सर्टिफिकेट है himachali bonafide, तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो गाइस। और अगर आपने यहाँ पे फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ में आपने आधार कार्ड की आपकी फ्रंट साइड डाल सकते हो। यहाँ पे अदर डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास है कोई आज जो आपको बताता है कि आप himachalpradesh के ही है, वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है yes I am citizen of India. उसके बाद आपने सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको इसमें पेमेंट का ऑप्शन आएगा। पेमेंट जो करनी होती है इसमें पेमेंट रहती है इसमें सत्रह रुपये की गाइस। सत्रह रुपये आपको पूरे पे करने रहते हैं, वो सत्रह रुपये आपने पे करने हैं गाइस। तो बताना चाहूँगा इसकी पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हो। इसके बाद क्या प्रोसेस रहता है कि जैसे कि आपके जो पटवारी होंगे वो भी इसमें वेरीफाई करते हैं, और जो आपके कोई और जो अथॉरिटीज होती है जैसे सब तहसीलदार जो या तहसीलदार होते हैं वो इस डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करते हैं, और ऑनलाइन ही आपको डॉक्यूमेंट्स मिल जाता है गाइस। अगर इसको बनाने में आपको कोई भी इशू आता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हो गाइस। अगर इसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप बनाना चाहते हो उससे रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो इन्फॉर्मेशन भी हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। और नेक्स्ट जो हमारी जो वीडियो आएगी वो आएगी हमारी जो आपका अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयमेंट का जो सर्टिफिकेशन रहता है उसको आप कैसे edistrict पोर्टल से बना सकते हो गाइस। बाकी इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और बताना चाहूँगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस।